में vodafone Idea Stock को डिस्कस करेंगे, जिसमें फंड रेज को लेकर के आज मीटिंग होनी थी और कंपनी ने लगभग क्या 45,000 करोड़ के फंड रेज की स्वीकृति दे दी है। और ये जो फंड रेज होएगा इसमें 20,000 करोड़ जो है वो इक्विटी और इक्विटी इंस्ट्रूमेंट रहेंगे और 25,000 करोड़ जो है वो डेट के थ्रू कंपनी यानी फिक्स इंटरेस्ट रेट दे करके फंड रेज करेगी। और इसका इम्पैक्ट है कि कल क्या बाजार खुलते ही स्टॉक में तूफान होगा या बहुत बड़ी गिरावट, ऐसा क्वेरी आपके काफी आते दिख रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ देखेंगे फंड रेज को लेकर के 45,000 करोड़ जो है कंपनी फंड रेज कर रही है और founders will participate in equity raise जो कि 20,000 करोड़ का है और बाकी 25,000 करोड़ जो है वो क्या है, वो लगभग इक्विटी नहीं डेट के बदले डेट में फंड रेज करेगी। Company remain actively engage with lender और expect to complete equity fund raise in coming quarter, यानी जो नेक्स्ट क्वार्टर है तब तक एक्सपेक्ट किया जा रहा है कंपनी के फंड रेज को लेकर के। तो ये एक बड़ी खबर रही। यही अपडेट्स अगर आप देखेंगे तो अनाउंसमेंट या फिर फीड में भी आपको देखने को मिलेगी। यहाँ यही अपडेट्स जो है आपको फीड में भी देखने को मिलेगी। इसके अलावे <clears throat> इसके अलावे जो डिलीवरी है वो ठीक ठाक दिख रही है और जो टेक्निकल ट्रेंड है वो इस समय थोड़ा निगेटिव ट्रेंड तो दिख रहा है, लेकिन स्टॉक ने काफी out performing return past one month से लेकर के टू ईयर के ट्रेडर को दिया है। अब मैं इसके चार्ट को दिखाऊं, इससे पहले आज के वॉल्यूम भी लगभग लगभग 75 करोड़ के वॉल्यूम देखने को मिले और हिस्टोरिकल डाटा ये हाईएस्ट नहीं है क्योंकि इससे पहले भी जब स्टॉक ने ऑल टाइम हाई बनाए थे फंड रेज के न्यूज को लेकर के ही, तभी ये हाईएस्ट वॉल्यूम दिखा। अब इसके चार्ट को देखें, अगर चार्ट को देखेंगे तो टेक्निकली कोई इशू है ही नहीं। टेक्निकल जो अपना सपोर्ट है उसको कंटिन्यूअस रिस्पेक्ट कर रही है और ये रेजिस्टेंस है इसको भी रिस्पेक्ट कर रही है। तो बड़ा ट्रेंड 18 के ऊपर है, नहीं तो ये कंसोलिडेट फॉर्म में दिख सकता है। कल प्रोबेबिलिटी 90% है कि ये 45,000 करोड़ के फंड रेज के बाद जो है स्टॉक का एक ट्रेंड अपर साइड में दिख सकता है। मैं क्यों कह रहा हूं 18 के ऊपर, क्योंकि जो 18 का लेवल है यहाँ पे डबल टॉप बन चुका है, यहाँ पे डबल टॉप बन चुका है, लेकिन रिस्पेक्ट भी सपोर्ट को कंटिन्यू कर रहा है, trend higher high higher low है और डब्ल्यू पैटर्न जैसा ट्रेंड बन रहा है। तो एक बार 18 जैसा लेवल अगर ब्रेकआउट होता है वीकली टाइम फ्रेम पे तो अर्लियर जो सपोर्ट रहा था ये वाला जोन आप 40-45 मान करके चल सकते हैं। वीकनेस कब आएगी, तो वीकनेस इस स्टॉक में तब आएगी जब मिनिमम ये वाला जो लेवल है लगभग 14 का सपोर्ट है तो आप 12 माने, 12 के नीचे की जब तक क्लोजिंग नहीं होती है बिल्कुल।